पानिपत के मोडल टाउन से देख नीजी अस्पताल में एक विक्षप्त युवती से गैंग रेप का मामला सामने आया है अहरोब है कि अस्पताल के ही दो करमचारियों ने युवती के साथ गैंग रेप किया है बताये जा रहा है कि युवती की आवाद सुन पहुंचे परिजन ने करमचारियों को पकड़ लिया और उनकी पिटाई की लेकिन बाद में दोनों आरोपी भाग डिकले पीडित के पिता की शिकायत पर मॉडल टाउन थाना पुलिस ने दो करमचारियों के खिलाफ दुशकर्म की धाराओं में केस दर्ज कर एक करमचारी को गिरफतार कर लिया है बता दे कि मतलोडा के एक गाउन निवासी पिता ने अपनी बेटी को असंद रोड सित एक प्राइवेट अस्पताल में भरती कराया था मांसिक रूप से विक्षप्त युफती को पेट संबंदी बिमारी है आरोप है कि 25 जनवरी की रात को अस्पताल के दो करमचारीों ने वाट में भरती युफती के साथ गैंग रेप किया युफती के शोर मचाने पर परिजनों की आँख खुली परिजनों ने युफती के वाट से भाग रहे दोनों करमचारीों को पकड़ लिया रेप की बात सामने आने पर परिजनों और अन्य लोगों ने आरोपियों की पिटाई कर दी हलाकि आरोपी मोका पाकर भाग निकले जबकि एक आरोपी को पुलिस ने काबू कर लिया है बता दे चले कि युफती के पिता ने आरोपी करमचारीों के खिलाफ मोर्डल टाउन थाने में शिकायत दी है पुलिस ने दोनों कर्मचारियों के खिलाफ दुशकर्म का केस दर्च कर लिया है पुलिस फुटेज के माध्यम से आरोपियों की तलाश कर रही है वही अस्पताल प्रशासन इस मामले में कुछ बोलने को तैयार नहीं है उधर मौलल टाउन थाना प्रभारी ने बताया कि आरोपियों के खिलाफ केस दर्च कर लिया गया है उनकी पहचान की जा रही है जल्द ही दूसरे आरोपिय की गिरफ्तारी की जाएगी पानिपत से समादाता प्रवीन भारत द्वाज की रिपोर्ट इसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइज शेर आड़ सब्सक्राइब करें खर्णेवाद